हाई एवरिवाद उमीदियाब सब ठीक ठाक होंगे और मैं भी ठीक ठाक हूँ और आज का टोपिक जो है मैं उस पर बताने जा रही हूँ ड्राइ स्किन के हवाले से जिनका स्किन 50% ड्राय है जिनका 40% ड्राय है या जिनका 100% ड्राय है ये फार्बुला इन सब ड्राइ स्किन लोगों के लिए है देखे लोगों के लिए है अंगे देखे की लोग होते ना वो तो के हैं ना वो तो अपनी रिटलस वाले सौन और लेते लेकिन और यो ब्लाइ सकते वाले होते न यह इंज़्याइट नहीं कर पाते हैं किसी का इतना हाई dry skin होता है न 100% को पहलते हैं नीजए निंग को जाती है जे जो dry skin वाले लोगे ना उन्हीं को ये बाते पता है वो ये फील कर सकते हैं लेकिन मार्कीट में अच्छे लोशन अच्छे प्रोटेक्स क्रीम एक्सपेंसिफ होते हैं जो हर कोई अफोड नहीं कर पाता है तो मैं जो ये ये फार्मूला आप लोगों को बताने जा रही हूँ ये हर घर में असानी से आप लोग अफोड कर सकते हो जो अफोड नहीं कर पा रहे हैं वो भी यूज कर सकते हो जो अफोड कर रहे हैं जो एक्सपेंसिफ चीजे लेते हैं वो लोग भी इसे ट्राइ करें, तो expensive cream और lotion से आप बच जाओगे और आप अपने घर में इस फार्मूले को अपनाओगे, तो चले अभी मैं बताने जा रही हूँ, तो सबसे पहले आप लोग वेसलीन लेजिए, वेसलीन, वेसलीन तो हर एक घर में पड़ा होगा, हर एक के पास, वेसलीन जाते हैं न, आप लोग जो होटों पे लोग लगाते हैं वेसलीन, येतना जैसा वो उसमें मिल जाता है, पॉक्स में, छोटा सा वेसलीन, अच्छा, तो वेसलीन लेजिए, और अगर आपके आप अपने चेहरे पी सिफ लगाना चाते हैं तो उसके हस पे जरूरत आप वेसलीन लेजिए, और हल्दी हस पे जरूरत लेजिए, जितना आपका फैस है न, उसके बराबर आप उसे, लीजिए और दोनों को मिक्स कर दे और अपने चेहरे पे लगा ले अगर रात को लगाना चाते तो काफी अच्छा होता है रात को सोते वक्त सुबह आप लगवाश कर दे किसी भी हैंड फैजवाश से आप मूध हो सकते अगर आपके पास फैजवाश के अफोर्ट नहीं कर सकते फैजवाश तो आप बेसन से भी मूध हो सकते किसी आम साबुन से भी मूध हो सकते लेकिन फैजवाश ज्यादा बेतर होता है और बेसन भी सबसे अच्छा है अगर किस कोई अफोर्ट नहीं कर सकता है तो अगर वोलो गैंगे इस इक्सपंसिव चीज़ों से बचना चाले तो घरमी बेसन से मून धोले तो रात के टायए अगर यूस करना चालते है तो रात के टायएं बेसनी और हल्दी को म्क्स कर लिक रिक हस्त भी ज़रूर्ब जो चेहरे पर लगाना चाहते तो रात को लगा ले और सुबामूध हो ले हफते में दो बार किया करें आपका स्किन गलो और चमकदार रहेगा वाइट और चमकदार रहेगा और आप ड्राइ स्किन को भूली जाएंगे कि आपका कभी ड्राइ स्किन था हाँ ये पूरे बोड़ी के लिए अगर इस्तिमान करना चाहते तो उसके हस्बे जरूरत आप लेजिए मेसलीन और हल्दी जहां जहां जितना भी आपको जरूरत पड़े आप बोड़ी के हिसाब से उसको मिक्स कर दे और फिर अपने बोड़ी की किसी भी हिस्से पे लगा ले और फिर शावर करके अपने आपको धो ले अगर पूरी बोड़ी भी लगाना चाहते न तो उसके बाद आप शावर ले ले तो घंटे के बाद एक घंटे के बाद शावर ले या रात को लगा ले तो सुबश शावर और अगर हातों के लिए यूज़ करें तो हातों के मताबिक आपने वेसलीन और हल्दी को लेना है मिक्स करना है और लगाना है आप लोगों का चेहरा और पूरी बोडी इस तरह ग्लोग करेंगी कि आप लोग कहेंगे कि हम अभी पेता हुए हैं इस तरह का बीबी स्किन हो जा ये खराब हो जाती है काफी लोगों की फोट नहीं कर पाते पालर को जाए या किसी अच्छे लोशन या क्रीम को लगाए तो वो भी इस एडियों के लिए भी वो वेसलीन और हल्दी ले ले और उसको रात को लगा ले उस सुबह धोले अपने पेरों को अच्छा तो आप ल आपको ये वीडियो अच्छी लगीगी और मेरा ये नुकसा जो है ये आप लोगों को अच्छा लगेगा और फाइदा भी पहुंचेगा और मुझे कमेंट्स में जरूर बताएगा कि आप लोगों को आपने जब यूस किया इस फार्मूले को तो किस तरह का रजल्ट मिला आप लोगों को तो आएंदा भी मैं आपको फार्मूले बताऊंगी मुझे से पूछे आपको क्या आपको लोगों क्या चाहिए कौन सा फार्मूला चाहिए मैं उसी पर वीडियो बनाऊंगी चले अलाहाफेज खुश रहिए अबाद रहिए